इस वीडियो में बात करेंगे हम Histology of Isophagus की जो की निमलिलिकित टॉपिक पे हम डिस्कस करेंगे सबसे पहले हम बात करेंगे इंट्रोडक्शन की उसके बाद Microscopic Feature जिसमें हम बात करेंगे Isophagus की कितने लेयर्स पाय जाती है और उन में से लेयर्स हैं Mucosa, Submucosa, Muscularis, Externa और The Adventistia तो सबसे पहले देखते हैं Introduction Isophagus The Isophagus is a long muscular tube beginning at the end of cricoid cartilage and open into the cardiac end of stomach It conduct achieved food and liquid to stomach Isophagus Isophagus एक 25 cm लंबी पेशी नलिका होती है यह cricoid cartilage के अंत से लेकर cardiac end तक तथा cardiac end से इस्टमक में जाकर खुलती है यह चबाय गए भोजन को अर्थायद बोलस को तथा तरल को इस्टमक के बेसीकली टू पार्ट होते हैं एक अपर इंड होता है टू इंड होते हैं एक अपर इंड एक लोवर इंड और यह जिस इसमें दो इंस्पिक्टर भी पाया जाते हैं जिसको उपर वाले इंस्पिक्टर को क्रिको फेरेंजियल इस्पिक्टर और ऐसा इंस्पिक्टर जो इन बिट्वीन इस्टमक एंड इसोफेगस पाया जाता है उसको बोलते हैं इसोफेजियल इस्पिक्टर इसकी शुरुवात इसोफेगस की C6 के लेवल से शुरू होती है और नीचे आने के बाद यह T10 पर याने के थोरेसिक वर्डिब्रा 10 के लेवल पर डायफराम को पियर्स करते हुए T11 के लेवल पर इस्टमक मजा कर खुल जाती है इसके बाद हम देखते हैं इसके माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर पर इसोफेगस की वाल मुख्यते हैं चार परतों की बनी होती है म्यूकोसा, सब्यूकोसा, मस्कुलारिस, एक्स्टरना और एक्स्टरनल एडवेंटिशिया सबसे पहले म्यूकोसा की बात करते हैं इसमें ये इसोफेगस का ट्रांसफर सेक्षन का पिक्चर है जिसमें अंदर से बाहर की तरफ परतों के बारे में बात करेंगे सबसे पहली परत है म्यूकोसा म्यूकोसा इसोफेगस की म्यूकस मेंब्रेन में आप यहां पर देख सकते हैं जो dark red का area है वो इसोफेगस की मिउक कोस मेंब्रेन में longitudinal folds पाय जाते हैं जो इसोफेगस के फैलने के बाद disappear हो जाते हैं इसके मिउकोसा में अंदर की लेएर में longitudinal यानि के लंबुवद फोल्ड पाया जाते हैं, जो कि एसोफेगस के डालेट होने के बाद डिसापीर हो जाते हैं, एसोफेगस की म्यूकोसा इस्टेटिफाइड स्कौमस इपिथिलियम दोरा अस्तरित रहती है, इसकी म्यूकोसा जो है इसके इनर लाइनिंग में स्टेटिफाइड स्क्वामस इपिथिलियम अर्थार अस्तरित शल्की उपकला उतक की परत पाई जाती है। इस म्यूकोसा में कुछ मेलनोसाइट और इंडोक्राइड सेल भी पाया जाते हैं। इसमें जो लैमिना प्रप्रिया के संयोजी उतक के पैपिला इपिथिलियम की तरफ प्रोजेक्टेड रहते हैं। इसमें जो लंडो ही प्रोप्रिया हैं उसके पैपिलियन जाते हैं। ईसोफेगस के upper end और lower end में dubulo alveolar mucus gland lamina propria में पाई जाते हैं यह रहा lamina propria उसमें आपको कुछ gland भी मिलेंगे जिसको dubulo alveolar gland कहा जाता है upper end of isophagus में muscularis mucosa नहीं पाई जाती है muscularis mucosa जो आपको एक dash-dash करके red line में दिखाई दे रही है यह upper end में नहीं पाई जाती है या कहना चाहिए कि बहुत ही कंप पाई जाती है या बहुत ही कंप डबलब होती है जबकि isophagus के lower part में या lower end में इसकी thickness ज़्यादा होती है अब दूसरे परत की बात करते हैं जिसको कहते हैं sub-mucosa Isophagus की sub-mucosa की परत सबसे महत्तवपूर्ण सरचना ISISophagus की sub-mucosa परत में सबसे महत्तवपूर्ण सरचना tubular alleolar mucus gland होती है यह आप देख सकते हैं यह पूरी gray color का area जो है पूरा का पूरा sabmucosa है इसमें tubual aleular gland भी पाय जाते हैं कुछ blood vessels आपको दिख रहा हैं के बीच बीच में इसमें blood vessels भी होते हैं और साथ ही-साथ sabmucosa में छोटे छोटे समुह में lymphoid tissue भी पाय जाते हैं तथा इसमें प्लाजमा सिल और मेक्रोफेज जैसे की मोनोसाइट भी उपस्थित वबे हैं तीसरी लेयर की बात करें मस्कुलारिस एक्स्टर्ना की आपको यहाँ पर ओरेंज किलर की एक पट्टी दिख रही है यह लेयर है मस्कुलारिस एक्स्टर्ना इसोफेजस की यह परत सर्कुलर तथा लॉंगिटूडनल दोनों फेशन में पाए जाती है तथा यह पेशियों के पेशित अंतु कुछ रेखित तथा कुछ चिकने होते हैं यानि कि इस मस्कुलारिस एक्स्टर्ना में जो मसल फाइबर है तो कुछ इस्ट्रेटेड होती है कुछ स्मूथ होती है अर्थात रेखित होती है और रेखित होती है यानि चिकनी होती है अगर हम इसोफेजस के तीन भाग करें अगर हम इसोफेजस के तीन भाग कर देते हैं अपर 1 3rd, Middle 1 3rd और Lower 1 3rd तो हमको Upper 1 3rd में अपर 1 3rd यानि उपरी एक तिहाई भाग में मसल फाइबर इसके पेशी तन्तो इसके स्ट्रेटेड होंगे यानि कि रेखित पाये जाएँगे Lower 1 3rd में अगर हम देखें तो यहां पर जो मसल फाइबर होते हैं वो स्मूथ होते हैं और Middle 1 3rd की बात करें यानि कि मद्ध एक तिहाई भाग की बात करें तो यहां पर हमको मसल फाइबर जो है वो इस्ट्रेटेड भी मिलेंगी और स्मूथ भी मिलेंगी उसके बाद लास्ट पार्ट है इसका एडवेंटीशिया इसोफेगस की पेशी परत अर्थात मस्कुलारिस एक्स्टर्ना ये गुलाबी कलर की जो बट्टी दिख रही है उसके उपर मस्कुलारिस एक्स्टर्ना के उपर डेंस याने कि सघन फाइब्रस टीशू की एक परत होती है जिसको एडवेंटीशिया कहते हैं जो आपको हरे रंग की देख रही है जबकि इसोफेगस की लोवर इंड में जहां इसोफेगस डायाफ्राम के नीचे पाया जाता है यहां पर कार्डियक नौज के पास यह है डायाफ्राम समझ लीजे तो इस भाग पर जबकि इसोफेगस की लोवर इंड में जहां इसोफेगस डायाफ्राम के नीचे पाया जाता है वहां इसोफेगस पर पेरिटोनियम की परत होती है जबकि इस diaphragm के ऊपर पूरी की पूरी जो esophagus की musculature है उसके ऊपर adventitia की परत पाए जाती है It is all about the histology of esophagus. Thank you